OTT platform Netflix पर स्क्विड गेम ने तबाही मचा रखी है। अर्निंग के सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए नंबर वन पर वेब सीरीज़ ट्रेंड कर रही है। तो आज हम इसी को एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। ये स्टार्ट करते हैं स्क्विड गेम का पहले सीज़न का पहला एपिसोड। मेरे इनबॉक्स में इस वेब सीरीज़ की बहुत ही तगड़ी डिमांड थी, so I really wanted to bring this web series for you guys. तो स्टार्ट करते हैं। तो मेन स्टोरी लाइन की तरफ़ जाते हुए यहाँ पे स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है ब्लैक एंड व्हाइट का सीन है और कुछ बच्चे स्क्विड गेम खेल रहे होते हैं। बेसिकली स्क्विड गेम ये कोरिया का गेम है जिसमें तरह तरह के शेप्स होते हैं, जैसे कि रेक्टेंगल, ट्रायंगल और सर्कल। इस गेम में दो पार्टीज़ होती है, एक डिफेंस और एक ऑफेंस। डिफेंस वाले लाइन के अंदर घूमते हैं तो ऑफेंस वाले लाइन के बाहर घूमते हैं। कभी-कभी ऑफेंस वाला बंदा नज़र चुरा के डिफेंस वाले पार्टी में भी आ सकता है लाइन क्रॉस करके। इनका फाइनल मोटो या टास्क यही होता है कि स्क्विड के अंदर बने हुए सर्कल में पहुंचना। जो भी ऑफेंस वाला बंदा पहले पहुंचेगा सर्कल में वही जीतेगा। अब एक्चुअल स्टोरी यहीं से स्टार्ट होती है जहाँ पर हम देख पाते हैं स्टोरी के लीड कैरेक्टर सियांग को। ये पहले फैक्ट्री में काम करता था पर अब वो ड्राइवर की नौकरी करता है। वो घर में अपनी मॉम के साथ रहता है और देखते हुए हमें पता चलता है कि आज उसके बेटी का बर्थडे होता है, यानी कि सियोंग की बेटी का बर्थडे होता है। इसलिए उसकी माँ उसे ट्वेंटी थाउजेंड वॉन देती है। उस पर जवाब में सियोंग कहता है कि इसमें तो सिर्फ मैं खाना ही खिला पाऊँगा उसे, तो गिफ्ट के लिए भी तो चाहिए होंगे ना पैसे। तो उसकी माँ उसे दस हज़ार वॉन और देती है। फिर भी सियोंग अपनी माँ का क्रेडिट कार्ड चुरा लेता है। वो अपनी माँ के अकाउंट में से सारे पैसे निकालने की कोशिश करता है पर वो अपना कोड ही भूल जाता है। फाइनली अपना दिमाग लगा के वो अपने बेटी का बर्थडे डालता है तो वो खुल जाता है और सियोंग सारे पैसे निकाल लेता है। उन सभी पैसों को वो जुए में लगा देता है। यहाँ पे हॉर्स रेसिंग चल रही होती है, सभी लोग यहाँ पे पैसे जीतने आते हैं। यहाँ पर सियोंग भी अपना दाव लगाता है पर पहली बारी में वो हार जाता है। फिर वो तय करता है कि और एक बार खेलेंगे, तो इस बार उसका दाव सही लगता है और वो 45 लाख इतनी रकम जीत जाता है। खुशी के मारे काउंटर पर बैठी हुई लड़की को वो दस हज़ार वॉन ऐसे ही दे देता है, कहता है कि अपने बॉयफ्रेंड के साथ जाके कॉफ़ी पियो और इंजॉय करो। बाहर आकर वो अपने बेटी से कॉल पर बात करता है, कहता है कि आज तुम्हें एक अच्छे से होटल में जाके खाना खिलाऊंगा और एक अच्छा सा गिफ्ट दूंगा। तभी सियोंग को वहाँ पे पास खड़े हुए उसके लेनदार दिखाई देते हैं। तभी वो उनको देखकर वहाँ से भागने निकल जाता है। बीच में वो एक छोटी सी लड़की से टकराता है और गिर जाता है। फिर उसको उसका कॉफ़ी का मग पकड़वा के वो आगे निकल जाता है। उसके लेनदार उसके पीछे पीछे टॉयलेट में घुस जाते हैं। वहाँ वो सियोंग को पकड़ लेते हैं और उसे मारने लग जाते हैं। सियोंग उसे कहते हैं कि रुको, मेरे पास पैसा पड़ा है। वो जेब में हाथ डालता है पर उसे पता चलता है कि उसकी जेब तो कट चुकी है। जिस लड़की से सियोंग टकराता है उसी लड़की ने उसकी जेब काटी थी। लेनदार उसको एक महीने का वेट वेटिंग पीरियड देता है, कहता है कि एक महीने में अगर पैसा नहीं लौटाया तो तेरे शरीर के हर एक अंग को निकाल के उसको बेच के पैसा निकलवा लूँगा। तो इसी एग्रीमेंट पेपर पर वो अपने खून से सियोंग को ठप्पा लगवाने को कहता है।
अब सियोंग के पास जो पैसे थे वो भी कट गए थे, कुछ पैसा नहीं था, बेटी का बर्थडे था, उसे मनाना था, तो वो उसी लेनदार से फिर से दस हज़ार वॉन माँगता है और वो लेनदार भी उस पर दया खा के दे देता है। और फिर से वो उसी लड़की के पास जाता है जिसे उसने वो मजाक मजाक में टेन थाउजेंड वॉन दे दिए थे, वो उससे वो टेन थाउजेंड वॉन वापस लेता है। अब सियोंग बेटी के गिफ्ट के लिए गेम पार्लर जाता है। वहाँ पे वो बहुत सारा पैसा लगा देता है, फिर भी एक अच्छा सा गुड्डा या गुड़िया नहीं पिक कर पाता। सियोंग के पास में ही एक छोटा लड़का खड़ा होता है, वो उसे कहता है कि ये इस गेम को ताकत से नहीं दिमाग से खेला जाता है। उसकी मदद से सियोंग उस गेम पार्लर से एक पेटी पैक डब्बा निकलवा लेता है और बहुत और उस लड़के को उठा के थैंक यू कहता है। तो सियोंग के पास इतने तो पैसे होते नहीं, तो वो अपने बेटी को रास्ते के साइड में लगे हुए ठेले पर ले जाता है। फिर भी उसकी बेटी यहाँ पे खाना खा के खुश होती है। वेल, यहाँ पे सीन कुछ ऐसा है कि सियोंग और उसकी वाइफ, उनका डिवोर्स हो चुका होता है और बेटी की कस्टडी उसके वाइफ की तरफ होती है। वो सिर्फ अपने बर्थडे पर ही अपने डैड से मिल सकती है। सियोंग अपने बेटी को गिफ्ट देता है, हालांकि उसको भी पता नहीं होता उस गिफ्ट में क्या है। उसमें गन लाइटर होता है। वो देखकर वो शॉक हो जाता है क्योंकि वो नाराज़ हो जाता है, उसे लगता है कुछ बड़ा सा होगा। फिर उसकी बेटी उससे कहती नहीं होता, मैं अपने दूसरे वाले डैड के साथ अच्छे से रेस्टोरेंट में जाकर सुबह खाना खाकर आई हूँ। यह बात सुनकर सियोंग टूट सा जाता है। उसे बहुत बुरा लगता है कि वो अपने बेटी को अच्छे से रेस्टोरेंट में खाना नहीं खिला पाया और अच्छा सा गिफ्ट नहीं दे पाया। सियोंग अपनी बेटी से प्रॉमिस करता है कि वो नेक्स्ट ईयर अपने बेटी के लिए कुछ तो सरप्राइज़ अच्छा करेगा। सियोंग खुद थका हारा होता है, फिर भी अपनी बेटी को पीठ पर लेके चलते हुए उसके घर तक छोड़ने आता है। गायों की माँ उसका वेट कर रही होती है और वो सियोंग पर चिल्लाती है कि इतना लेट क्यों। सियोंग कहता है कि उसका बर्थडे है और खाली दस मिनट ही तो लेट हुआ है और मैं भी उसका पिता हूँ। सियोंग घर जाने के लिए रेलवे स्टेशन पहुँचता है पर वो बंद हो जाता है। थका हारा वो वहीं पे बैठ जाता है। बाजू में एक जेंटलमैन उसके पास आके बैठता है। वो शख्स सियोंग से कहता है कि क्या हम एक गेम खेल सकते हैं। सियोंग गन लाइटर निकालता है और कहता है मैं किसी भी सेल्समैन से बात करने के मूड में नहीं हूँ। तभी वो शख्स अपनी ब्रीफकेस खोलता है, उसमें ढेर सारे पैसे होते हैं। वो शख्स सियोंग से कहता है कि मैं तुम्हारे साथ गेम खेलना चाहता हूँ। उसके रूल्स बहुत ही सिंपल है। ये दो कार्ड्स है, एक ब्लू है और एक रेड है। इसे ताक्षी कहते हैं। इस कार्ड को दूसरे कार्ड पर मार के उसे पलटना है। अगर तुम जीते तो मैं तुम्हें एक लाख वॉन दूंगा और अगर मैं जीता तो तुम्हें मुझे एक लाख वॉन देने पड़ेंगे। सियोंग कहता है कि वैसे मेरा आज लक ख़राब चल रहा है, फिर भी मैं खेलना चाहूँगा। पहले गेम में सियोंग हार जाता है तो वो शख्स कहता है कि लाओ मेरे एक लाख वॉन। तो उस पर सियोंग चौंक जाता है तो वो उसे एक खींच के थप्पड़ मारता है। तो वो कहता है कि नहीं एक लाख वॉन तो एक थप्पड़ ही सही। ऐसे सियोंग बहुत बार ट्राई करता है पर वो पर वो कार्ड को पलट नहीं पाता, तो वो थप्पड़ पे थप्पड़ खाए जाता है।
पर एट लास्ट सियोंग बहुत ही ताकत से उस कार्ड को पलटने की कोशिश करता है और वो कार्ड पलट जाता है और सियोंग बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और वो अपना हाथ खड़ा करता है उस शख्स को मारने के लिए, पर वो शख्स उसको उसके बदले में एक लाख वॉन देता है। और वो शख्स सियोंग से कहता है कि अगर तुम और भी ज़्यादा पैसा कमाना चाहते हो तो इस कार्ड पर रात को मुझे कॉल करना। जिसके बाद सियोंग घर जाने के लिए निकल रहा होता है, पर वो बीच में मच्छी मार्केट में रुक जाता है। बुढ़िया और सियोंग इन दोनों की बातों को देखकर हमें पता चलता है कि इस बुढ़िया का बेटा सियोंग के साथ पढ़ता था, अब वो अमेरिका में बड़ी पोस्ट पे काम करता है। सियोंग उस बुढ़िया से कहता है कि हाँ हाँ मुझे पता है कि तुम्हारा बेटा मुझसे भी ज़्यादा होशियार था और मुझे पता था कि उसको अच्छी जॉब लगेगी। उसके बाद घर पर आकर वो अपनी माँ के साथ डिनर कर रहा होता है। वो कुछ पैसे अपनी माँ को देता है। उसकी माँ पूछती है कि इतने सारे पैसे तुम्हारे पास कैसे? सियोंग कहता है कि ये सारे मेरे खून पसीने की कमाई है। उस पर उसकी माँ कहती है कि तुमने अपनी बेटी से बात की? सियोंग कहता है, कैसी बात? वो कहती है कि शायद तुम्हें पता नहीं कि वो अगले साल पूरी तरह से यूएस शिफ्ट होने वाले हैं। इस पर सियोंग को याद आता है कि जब वो उसने कहा था कि मैं नेक्स्ट ईयर बर्थडे गिफ्ट लाऊँगा, तभी उसकी बेटी की नज़रें झुक गई थी। वो रात भर सो नहीं पाता, अपनी बेटी के साथ क्लिक किए हुए फ़ोटोज़ देखता रहता है। साथ में उस शख्स ने दिए हुए कार्ड को भी देखता है और उसे पैसों की ज़रूरत होती है क्योंकि अगर उसके पास पैसा होगा तभी उसकी बेटी उसकी कस्टडी में होगी। कॉल करने के बाद वो लोग सीधे सियोंग को लेने पहुंच जाते हैं। कार में और लोग भी बैठे हुए होते हैं, तभी कार में एक नशीली गैस छोड़ी जाती है। उससे सियोंग बेहोश हो जाता है और अगले दिन जब उसकी आँख खुलती है तब वो खुद को अलग कपड़े में पाता है और एक हॉल में पाता है। और भी लोग उसी की तरह ग्रीनिश ब्लू कलर की सूट में होते हैं और वो भी ऐसे ही बेहोश करके लाए गए होते हैं। वहाँ पे सियोंग की मुलाकात एक चचा से होती है। उनका नंबर होता है वन और सियोंग का नंबर होता है फोर फाइव सिक्स। वेल, ये नंबर आपको याद रखना पड़ेगा क्योंकि आगे के एपिसोड में इससे जुड़े बहुत सारे बात है। अब वहाँ पिंक सूट पहने हुए कुछ गार्ड वहाँ पर आते हैं और कहते हैं कि तुम सब लोगों का इस गेम में स्वागत है और तुम सभी लोग अपनी ज़िंदगी से थक हार कर यहाँ पे गेम खेलने आए हैं। तभी वहाँ पे कुछ लोग उस पर ऑब्जेक्शन उठाते हैं कि तुमने तो हमें बेवकूफ़ बनाया है, हमें नशीली गैस छोड़ के हमें बेहोश करके यहाँ पे लाया है। तो वो गार्ड पीछे लगे हुए एलईडी पर उन सभी को प्रीवियस फुटेज उनकी दिखाता है और इन सभी लोग, ये सभी लोग ताक्षी खेले हुए होते हैं और एक लाख वॉन जीते हुए होते हैं। वो गार्डियन उनसे कहता है कि तुम लोगों को पहले इस गेम के लिए चॉइस दी गई थी, जब तुम लोगों को पैसा दिखा तो ही तुम इस गेम में आए हो। तभी हम देख पाते हैं कि फुटेज में बहुत सारे लोगों को दिखाया गया है जिन पर बहुत सारे कर्ज होते हैं, किसी पर दस बिलियन, किसी पर पाँच सौ बिलियन, किसी पर दो सौ बिलियन ऐसे कर्ज होते हैं, सभी कर्ज में डूबे हुए होते हैं। इन सब बातों को सुनने के बाद सियोंग पूछता है कि आखिर प्राइज मनी कितनी है। तभी वो पिंक गार्डियन अपने रिमोट कंट्रोल से एक बड़ी सी पिगी बैंक को नीचे उतारता है। वो उनसे कहता है जैसे जैसे लोग यहाँ पे एलिमिनेट होते जाएंगे वैसे वैसे पिगी बैंक में प्राइज मनी बढ़ेगी। वहाँ के सब लोग पूछते हैं कि हमें खेलना क्या होगा। उस पर वो गार्डियंस कहते हैं कि यह कॉन्फिडेंशियल है, यह हम अभी नहीं बता सकते, इसके लिए तुम्हें एक एग्रीमेंट साइन करना पड़ेगा ताकि सभी लोग ईमानदारी से ये गेम खेल सके। सबसे एक एग्रीमेंट पर साइन करवाया जाता है जिसके रूल ऐसे होते हैं कि पहला रूल, कोई भी खिलाड़ी खेल को रोक नहीं सकता। दूसरा रूल कि कोई भी खिलाड़ी अगर खेल खेलने से मना कर दे तो उसे वहीं पर निकाल दिया जाएगा। और तीसरा रूल, अगर बहुमत हो तो खेल को रोका जा सकता है। खेल खेलने से पहले सबके एक एक फ़ोटो क्लिक होती है। तभी हम कहानी के एक दूसरे शख्स से इंट्रोड्यूस होते हैं जो यहाँ का बॉस होता है, जिसका मास्क सबसे अलग होता है। इसका नाम होता है द फ्रंट मैन. इसके बड़े बड़े लोगों से कांटेक्ट होते हैं। तभी कहानी में बताया जाता है कि इन सभी प्लेयर को छः दिन छः गेम खिलवाया जाएंगे और सबसे पहला गेम आज से ही शुरू होगा। मीनवाइल सभी प्लेयर्स को हम एक बड़े से प्लेग्राउंड पर पाते हैं। वहाँ पे देखते हैं कि बड़े सी दीवारों पे खाली पोस्टर्स लगाए हुए हैं। सामने एक बड़ी सी डॉल है जिसके पीछे मुड़ते ही इन सभी लोगों को भागकर रेड लाइन क्रॉस करके आगे जाना, आगे की तरफ जाना पड़ेगा। इस गेम का रूल बहुत सिंपल है। डॉल के पीछे मुड़ते ही इन लोगों को भागते भागते रेड लाइन क्रॉस करके सामने आना है। पाँच मिनट के अंदर अंदर सभी लोगों को रेड लाइन क्रॉस करनी है। अगर डॉल ने इन्हें देख लिया तो ये लोग एलिमिनेट हो जाएंगे। गेम का नाम है रेड लाइट ग्रीन लाइट। इस गेम के बारे में सुनकर बहुत से लोग उसका मजाक भी उड़ाना स्टार्ट कर देते हैं, ये कहते हुए कि यहाँ पे हम क्या बच्चों का गेम खेलने आए हैं। फिर भी गेम का रूल है तो सबको मानना ही है, तो सभी लोग व्हाइट लाइन की तरफ खड़े हो जाते हैं। अब इन सब के पास डेड लाइन होता है पाँच मिनट का, इनको क्रॉस करना है रेड लाइन और वो डॉल ऐसे पीछे मुड़ जाती है और गाना बजना स्टार्ट हो जाता है, रेड लाइट ग्रीन लाइट, ये गेम है निराला। अगेन डॉल जब पीछे मुड़ती है, रेड लाइट ग्रीन लाइट, ये गेम है निराला। उसे एक आदमी दिखता है, वो हिल रहा होता है, तो वो उसे ऑब्जेक्टिफाई करती है और उसको ढ्याव ढ्याव उसका एनकाउंटर हो जाता है, बिल्कुल मर्डर। एलिमिनेशन मतलब मार डालना है इसमें। तो ये सब देखकर सब चौंक जाते हैं और बहुत ही शौक हो जाते हैं। सब भागने लगते हैं, कहाँ? अपनी पिछले वाले डोर की तरफ सब भागते हैं। सब पर ऑब्जेक्टिफाई करती है वो डॉल और जो जो हिला सबको भून देती है। फिर से डॉल वापस मुड़ के देखती है, फिर से लोग स्कैन हो जाते हैं, जो हिल जाते हैं उनको फिर से वो एलिमिनेट कर देती है। इस तरह का एलिमिनेशन देखकर सब में भगदड़ मच जाती है और सब भागने। गेम तो आसान नहीं था, फिर भी सब डरे हुए होते हैं। तभी वहाँ पे हमारे चाचा आ जाते हैं, इससे सबका हौसला बढ़ जाते हैं। वो आगे एंट्री लेते हैं। अब सब लोग डॉल के पीछे मुड़ते ही धीरे धीरे करते करते वहाँ से भागने की कोशिश करते हैं। धीरे धीरे लोग आगे बढ़ रहे होते हैं और धीरे धीरे लोग एलिमिनेट भी हो रहे होते हैं। ये सब सिनारियो हमारा फ्रंटमैन मस्त सोफे पे बैठ के दारू वारू पीते पीते देख रहा होता है। हमें देखते ऐसा लगता है कि फ्रंटमैन के लिए ये रोज़ का खेल है, उसके लिए सब कुछ कॉमन था। भागते भागते सियोंग को एक शख्स पकड़ लेता है और बाकी के लोग जैसे तैसे अपनी डेडलाइन ख़त्म करते करते अपना टाइमर ख़त्म होते होते जैसे तैसे पूरी कोशिश के साथ रेड लाइन को क्रॉस कर जाते हैं। अब हमें पता है टाइमिंग ख़त्म हो चुका है। जो लोग रेड लाइन क्रॉस नहीं कर पाए उनको गोलियों से भून कर एलिमिनेट कर दिया जाता है। और ये गेम एक ऐसे प्लेग्राउंड पे खेला जा रहा होता है जिसको ढका जा सकता है बिल्कुल नेचर वाले सिनारियो से। हमें पता चलता है कि ये गेम किसी अनजान टापू पर खेला जा रहा होता है। तो इसी तगड़े सस्पेंस के साथ शानदार एपिसोड ख़त्म हो जाता है। वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएं और लाइक भी ज़रूर कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और thanks for watching my video. तो मिलते हैं अगले एपिसोड में।